नमस्कार, मैं रवीश कुमार। जिस Lokpal कानून को बनाने के लिए अभी और इसी वक्त बनाओ आंदोलन साल भर से ज्यादा समय तक चलता रहा, उस कानून के बन जाने के आठ महीने बाद भी Lokayukta का अता पता तक नहीं है। आम आदमी पार्टी के नेता और वकील प्रशांत भूषण ने इसी संदर्भ में एक जनहित याचिका दायर की कि Lokpal के चयन के लिए कमेटी क्यों नहीं बन रही और इसके जो नियम हैं चयन की वो वैध नहीं हैं। इसी की सुनवाई के क्रम में Supreme Court के चीफ जस्टिस की बेंच की टिप्पणी ने नेता विपक्ष के पद का मुद्दा फिर से गरमा दिया है। अदालत ने सरकार से चार हफ्तों में जवाब देने के लिए कहा है कि नेता विपक्ष क्यों नहीं है। नेता विपक्ष अहम पद होता है, इसे अनदेखा नहीं किया जा सकता। वो सदन की आवाज होता है, वो उन प्रतिनिधियों की आवाज होता है जो सरकार से अलग होते हैं। संविधान बनाने वालों ने कभी सोचा नहीं होगा कि ऐसी स्थिति आएगी। हम इस बात को लेकर चिंतित हैं कि नेता विपक्ष के बिना Lokpal का चयन होता है तो चुनने की कमेटी प्रभावी होगी या नहीं। पहले यह जानना जरूरी है कि दिसंबर 2013 में पास Lokpal कानून नेता विपक्ष की भूमिका का उसे भूमिका को क्यों अहम मानता है और क्या उस कानून में उसका होना अनिवार्य है। कानून के मुताबिक Lokayukta के चयन के लिए जो कमेटी बनेगी उसके अध्यक्ष होंगे प्रधानमंत्री, लोकसभा की स्पीकर सदस्य, भारत के प्रधान न्यायाधीश या उनके द्वारा मनोनीत Supreme Court के कोई एक जज सदस्य होंगे, राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत कोई ज्यूरिस्ट न्यायविद और नेता विपक्ष सदस्य होंगे। लेकिन इसी कानून की धारा चार दो यह भी कहती है कि अगर चयन कमेटी में कोई वैकेंसी रह जाती है, कोई खाली रह जाता है, तो सिर्फ इस कारण से Lokayukta या Lokpal के सदस्य की नियुक्ति को अवैध नहीं माना जाएगा। तो क्या इसका यह मतलब नहीं हुआ कि Lokpal की नियुक्ति के लिए जो पैनल बनेगा उसमें नेता विपक्ष का होना जरूरी नहीं है? जब Lokpal कानून बनाने को लेकर लोग सड़कों पर उतरे थे तब इसके एक-एक प्रावधान की ऐसे चर्चा होती थी ताकि किसी को नियुक्ति और अधिकार के मामले में कोई शक शुबा ना रहे। आप जानते हैं कि पंद्रहवीं लोकसभा में कांग्रेस के पास, इस लोकसभा में कांग्रेस के पास सिर्फ चवालीस सीटें हैं। संख्या के हिसाब से कांग्रेस विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी तो है, मगर नियमों के मुताबिक कांग्रेस का दावा सही नहीं ठहरा कि नेता विपक्ष का पद उसे मिलना चाहिए। स्पीकर सुमित्रा महाजन ने भी अपना फैसला सुना दिया है कि कांग्रेस को यह पद नहीं दिया जा सकता है। अब कांग्रेस को Supreme Court का पूछना अच्छा लग गया है। आनंद शर्मा ने कहा कि Supreme Court की टिप्पणी सही है, स्पीकर का फैसला राजनीति से प्रभावित है। सरकार के सूत्र यही कह रहे हैं कि नेता विपक्ष के मामले में अंतिम फैसला स्पीकर का ही होता है। बीजेपी की मीनाक्षी लेखी का कहना है कि नेता विपक्ष का पद लोगों की इच्छा के अनुसार ही मिलता है, लेकिन लोगों ने इस बार ऐसी कोई राय जाहिर नहीं की है। पहले भी सात मौकों पर नेता विपक्ष नहीं रहे हैं। यहां सवाल पहले का नहीं है, आज के सवाल का संदर्भ अलग है। वो यह है कि Lokpal की नियुक्ति के लिए जो कमेटी बनेगी, क्या वो बिना नेता विपक्ष के पारदर्शी या मान्य रहेगी। नेता विपक्ष को इसलिए तो रखा गया था ताकि चयन में सरकार का पलड़ा भारी ना रहे और यह संदेश जाए कि Lokayukta किसी का पसंदीदा नहीं है। मगर उसी Lokpal कानून में यह भी तो लिखा है कि चयन कमेटी में कोई पद खाली रह जाए तो नियुक्ति पर असर नहीं पड़ेगा। यह कानून भी बीजेपी कांग्रेस ने मिलकर भी पास किए हैं। इसलिए मानसून सत्र में जब सरकार ने न्यायिक नियुक्ति आयोग बिल पास किया तो उसमें आयोग के चेयरमैन की नियुक्ति के लिए जो कमेटी बनेगी उसमें नेता विपक्ष की जगह विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी का नेता लिखा हुआ है। केंद्रीय सूचना आयुक्त के चयन की कमेटी में भी विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी के नेता का प्रावधान है। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सीवीसी की नियुक्ति में भी यही है। चुनाव आयुक्त, सीबीआई, सीएजी की नियुक्ति में नेता विपक्ष की जरूरत ही नहीं है। Lokpal कानून में भी लिखा भी लिखा ही है कि कोई भी वैकेंसी खाली तो नियुक्ति अवैध नहीं होगी। क्या वैकेंसी खाली होने की दलील चयन समिति के सभी सदस्यों पर समान रूप से लागू होती है? अगर चीफ जस्टिस ना हो, प्रधानमंत्री ना हो तो क्या होगा? इसकी नैतिक मान्यता क्या होगी? आखिर Lokpal कानून में यह प्रावधान ही क्यों जोड़ा गया? एक और सवाल है कि Supreme Court के आज के सवाल से क्या स्पीकर सुमित्रा महाजन के फैसले की भी समीक्षा की नौबत आ सकती है? इसी महीने Supreme Court ने नेता विपक्ष दर्जा देने की याचिका को खारिज कर दिया था। Supreme Court ने कहा था कि स्पीकर के फैसले की अदालत में समीक्षा नहीं की जा सकती है। स्पीकर का फैसला आ चुका है और उसकी समीक्षा नहीं हो सकती। फिर भी एक किताब का जिक्र करना चाहता हूं, practice and procedure of parliament, काफी मोटी किताब है। एम एन कौल और एस एल शकधर ने इसे, इसे लिखा है इस किताब को। इसके छठे संस्करण के चैप्टर 14 के पेज 385 से तीन सौ सत्तासी को पढ़ना चाहिए। क्यों पढ़ना चाहिए? क्योंकि स्पीकर के फैसले के पहले बीजेपी के नेताओं का दावा था कि स्पीकर के पास डायरेक्शन 120 और 121 के तहत किसी दल को मान्यता देने के जो तीन शर्त है निर्देश के मुताबिक, उसमें किसी दल को मान्यता तभी मिलेगी जब उसके पास कोरम के बराबर संख्या हो। लेकिन इस किताब का दावा है कि 1985 में दल बदल कानून के आने के बाद, यानी 10वीं अनुसूची टेंथ शेड्यूल के बाद, स्पीकर का यह निर्देश अस्तित्व में नहीं रहता, क्योंकि किसी संसदीय दल को मान्यता देने के स्पीकर के निर्देशों का जो प्रावधान है उसकी व्याख्या अब अलग नजर से करने की जरूरत है। जब से 10वीं अनुसूची अस्तित्व में आई है, स्पीकर के इन निर्देशों का इस्तेमाल सीमित हो जाता है, जैसे किस दल या समूह से स्पीकर चुनना है, वक्ता को चुनना है, विभिन्न संसदीय समितियों में किन-किन को रखना है, सदन में बैठने की जगह क्या हो या संसदीय सामग्रियों का वितरण किस प्रकार या उसकी आपूर्ति कैसे की जाए। क्योंकि 10वीं लोकसभा में जब जनता दल, ये मैं उसी किताब का अंश पढ़ रहा हूं कि जब जनता दल का विभाजन हुआ तब इसकी व्याख्या यह निकल कर आई कि राजनीतिक दल को मान्यता देने का अधिकार क्षेत्र अब चुनाव आयोग के पास है। फिर पेज 386 पर लेखक आगे लिखते हैं कि 11वीं लोकसभा के बाद से सदन में विधायी दलों को उनकी संख्या के आधार पर कुछ सुविधाएं मिलती रहीं, लेकिन स्पीकर द्वारा निर्देश 120 और 121 के आधार पर मान्यता देने का प्रचलन समाप्त हो जाता है। इसका अनुवाद मैंने किया, इसका मूल अंग्रेजी भी पढ़ देता हूं। ऐसे लिखा हुआ कि consequently from the 11th Lok Sabha onwards, while legislature parties continue to enjoy certain functional facilities on the basis of their numerical strength in the house, the practice of according recognition by the speaker in terms of directions 120 and 121, 121 was done away with. कानून की व्याख्या किसी कविता से कम नहीं होती है, अलग अलग होती है। मैं स्पीकर के फैसले की समीक्षा नहीं कर रहा, बल्कि फैसले से पहले बीजेपी की दी गई दलीलों में से एक के समानांतर एक तथ्य और एक व्याख्या रख रहा हूं। अब आते हैं आज के विषय पर। क्या बिना नेता विपक्ष के Lokayukta की नियुक्ति की नैतिक मान्यता रहेगी, या क्या नैतिकता के लिए सरकार ऐसा कर सकती है जिसका कानून में कोई प्रावधान नहीं है? क्या अब वो नेता विपक्ष तय कर सकती है, क्योंकि यह तो उसके अधिकार क्षेत्र में आता ही नहीं है। तो हम Prime Time में बात करेंगे। हमारे साथ प्रशांत भूषण जी हैं, याचिकाकर्ता, प्रभात झा बीजेपी के नेता अभी जुड़ जाएंगे, और सत्यव्रत चतुर्वेदी हैं नेता कांग्रेस के। प्रशांत जी, मैं ये जानना चाहता हूं, जो आज बीजेपी के तरफ से सूत्रों के हवाले से ये बात कही गई कि जो Lokpal कानून है उसका उसकी जो धारा चार दो है उसमें ये लिखा हुआ है कि आ, कि अगर ना रहे, no appointment of a chairperson और member shall be invalid merely by reason of any vacancy vacancy in the selection committee, है ना? तो फिर सरकार का की दलील सही है कि नेता विपक्ष ना भी हो तो Lokpal की नियुक्ति की प्रक्रिया आगे बढ़ सकती है।
नहीं, ये सरकार की मंशा दिखाता है जो उनकी आज दलील दी गई कि उनकी मंशा ये थी कि भाई अब Lokpal की नियुक्ति में ऑपोजिशन की कोई ज़रूरत नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
और इसी तरह से जो बाकी जो कानून है, चाहे वो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के मेंबर्स के चयन में या सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के मेंबर्स के चयन में, उन सब में भी ऑपोजिशन की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उनमें भी Leader of Opposition लिखा हुआ है।
हम्म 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 हम्म
तो लेकिन ये जो चार दो के आधार पर जो दलील दी गई, ये इसलिए गलत है और इस पर Supreme Court ने भी आज टिप्पणी करी कि भाई ये प्राइमा फेसी ये बात सही नहीं लगती, क्योंकि उसका तो ये मतलब है कि किसी टेम्पररी वजह से अगर मान लीजिए कोई जना उनमें से नहीं उसमें हो पाता, जो चयन समिति है उनमें से कोई जना, तो उसकी वजह से वो जो नियुक्ति करी जा रही है उसको गैर कानूनी नहीं माना जाएगा।
हम्म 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 हम्म
लेकिन यहाँ तो एक दूसरा मूल सवाल उत्पन्न हुआ है कि भाई जब आप अगर ये कह रहे हैं कि भाई इसमें लीडर ऑफ ऑपोजिशन कोई होएगा ही नहीं, Leader of opposition की जगह परमानेंटली अभी खाली रखी जाएगी, वो एक दूसरा सवाल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
यानी कि ऑपोजिशन को रिप्रेजेंट ही नहीं किया जाएगा इस चयन समिति में।
हम्म।
तो इस पर Supreme Court ने बोला कि देखिए इस कानून की मंशा तो ये दिखती है कि भाई इसमें ऑपोजिशन का रोल selection committee में अहम माना गया है, और इसलिए आप अगर ये कहते हैं कि भाई क्योंकि कोई लीडर ऑफ ऑपोजिशन स्पीकर ने नहीं बनाया और उसकी वजह से ऑपोजिशन की वॉइस भी इसमें नहीं आएगी चयन में, तो ये तो इस कानून की मंशा के खिलाफ हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
इसलिए हमको ये बात तय करनी पड़ेगी, इसका इंटरप्रिटेशन करना पड़ेगा कि ये जो यहाँ शब्द है लीडर ऑफ ऑपोजिशन, इसका क्या मतलब है। क्योंकि अगर आप ये भी मान लें कि भाई लीडर ऑफ ऑपोजिशन उस टेक्निकल सेंस में आ, कि लोकसभा में उसको पूरा कमरा मिलेगा, उसको Parliament में कमरा मिलेगा, उसको एक मंत्री का दर्जा मिलेगा, उसके लिए अगर स्पीकर नियुक्त करता है लीडर ऑफ ऑपोजिशन, वो एक अलग सवाल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
यहाँ ये सवाल है कि भाई Lokpal के चयन में क्या ऑपोजिशन की वॉइस होगी और उसके लिए लीडर किसको माना जाएगा।
हम्म।
इसमें दो दो तरीके से इसका समाधान हो सकता है।
हम्म। हम्म।
आप या तो ये कह दें कि भाई जो लार्जेस्ट ऑपोजिशन पार्टी है उसके लीडर को मान लिया जाएगा, लीडर ऑफ ऑपोजिशन है इस इस एक्ट के लिए, या फिर जो लार्जेस्ट ग्रुप है ऑपोजिशन पार्टीज का, अगर वो मिलकर किसी एक लीडर को अपना नियुक्त कर दें कि भाई हम इसको अपना लीडर मानते हैं, तो उस लार्जेस्ट ग्रुप या largest block of opposition parties और largest group of opposition people, उनका जो लीडर होगा उसको आप लीडर ऑफ ऑपोजिशन मान सकते हैं इस एक्ट के लिए, जिससे कि कम से कम ऑपोजिशन की वॉइस, ऑपोजिशन की सुनवाई तो हो इस चयन प्रक्रिया में।
हम्म। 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 ठीक है।
वैसे तो हम लोगों के हिसाब से ये पूरी चयन प्रक्रिया गलत है जो इस Lokpal कानून में है, लेकिन वो एक अलग सवाल है।
हम्म। ठीक है, मैं आता हूं इस बिंदु पे।
आ, लेकिन आज, हाँ, आज
मैं उम्मीद करता हूं कि प्रभात झा बीजेपी के जो सांसद हैं वो आ जाएंगे, पर सत्यव्रत जी आप तो उस कमेटी के अध्यक्ष रहे जो जिन्होंने सेलेक्ट कमेटी Lokpal पे, तो मुझे एक तो बताइए कि ये जो व्याख्या प्रशांत जी ने जो की है वो नंबर दो की, और जो सरकार की तरफ से दी जा रही है कि किसी सदस्य का के ना होने से कमेटी के द्वारा चयनित कोई व्यक्ति या उसकी प्रक्रिया अवैध नहीं हो जाती, तो ये प्रावधान आप लोगों ने क्या सोच के लगाया? क्या ये आपके सेलेक्ट कमेटी में भी ये प्रावधान था? और दूसरा जो प्रशांत भूषण कह रहे हैं कि सरकार की मंशा क्या है, वो अगर नेता विपक्ष नहीं है तो विपक्ष में सबसे बड़ी पार्टी के नेता को रख दें, लेकिन ये तो उसका सरकार के पास वो कोई फ्लेक्सिबिलिटी तो इसमें है नहीं कि वो किसको सदस्य बना सकती है।
दो बातें। पहली बात, लोकतंत्र में जितनी महत्व सत्ताधारी दल का है उतना ही महत्व लोकतंत्र में विपक्ष का होता है।
हम्म हम्म
विपक्ष की भूमिका लोकतंत्र की मर्यादा की रक्षा करती है, यही लोकतंत्र का बुनियादी सिद्धांत है।
ठीक है, हाँ।
और इसी सिद्धांत के तहत
हम्म
पहले पिछले वर्षों में, एक कुछ दशकों पहले तक Leader of Opposition की कोई कानूनी और वैधानिक भूमिका विभिन्न कानूनों के तहत नहीं थी।
हम्म हम्म नहीं था, ठीक है, ठीक है, हाँ, हम्म
Lokpal के ऊपर जब चर्चा हुई, आपको याद होगा लोकसभा ने Lokpal के इस बिल को मंजूर करके राज्यसभा भेज दिया।
हम्म ठीक है, हाँ,
राज्यसभा में तत्कालीन विपक्ष के नेता जो आज के फाइनेंस मिनिस्टर हैं अरुण जेटली जी ने, उनके भाषण में उन्होंने अगर सबसे ज्यादा और अन्य राजनीतिक दलों ने भी अगर सबसे ज्यादा जोर किसी बात पर दिया था तो वो ये था कि जो चयन की प्रक्रिया और उससे संबंधित जो बॉडी है वो बॉडी सरकार की तरफ झुकाव वाली नहीं दिखनी चाहिए, वो तटस्थ निष्पक्ष दिखनी चाहिए, जिससे Lokpal जिसका वो चयन करेगी उस Lokpal की विश्वसनीयता आम जनता के मन में संदेहास्पद न हो, वो संदेह से परे रहे, उसकी तटस्थता और निष्पक्षता।
हम्म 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 हम्म
इस तटस्थता और निष्पक्षता को बनाए रखने के लिए Leader of Opposition लोकसभा का उसका सदस्य रखा जाए, इस बात पर जोर इन्हीं लोगों ने दिया था।
हम्म हम्म
अब रहा सवाल कि Leader of Opposition अगर ना रहे, जैसा कि नियम में है, कानून में है कि कोई भी एक सदस्य ना रहे तो भी चयन की प्रक्रिया अवैधानिक नहीं मानी जाए।
हम्म हम्म ये आपके सेलेक्ट कमेटी की रिपोर्ट में भी था क्या?
हमारी चर्चा में था, और चर्चा में ये क्यों आया, मैं बस उसी उसी बुनिया उसी बुनियादी पॉइंट पर मैं बात करना चाहता हूं।
हाँ, क्यों आया? मतलब कई लोग कहते हैं बड़ा एक लीगल माइंड की कमजोरी है। हाँ हाँ
जिन पांच लोगों को यह जिम्मेदारी दी गई थी कि वो चयन करेंगे Lokpal के, ये कल्पना की गई कि संभव है कभी किसी अवसर पर ऐसा मौका आ सकता है कि कोई एक व्यक्ति
हाँ, हम्म
चयन की प्रक्रिया से असंतुष्ट होकर या किसी कारण से अपना त्यागपत्र दे दे, और अगर त्यागपत्र दे दे तो क्या समूची चयन की प्रक्रिया को बाधित करने में वो एक व्यक्ति सफल नहीं हो जाएगा?
हम्म हम्म
और ऐसा करने से उसे रोका जा सके।
पर यह तो स्पष्ट किया नहीं गया है फिर इसमें।
देखिए, वो उसमें स्पष्ट कानून में नहीं होता, ये चर्चा में होता है, विचार में होता है, बहस में होता है, और उसके बाद जो निष्कर्ष निकलते हैं उनके आधार पर फिर कानून की भाषा का गठन होता है, नियम नियमन यही होता है।
हाँ हाँ, ठीक है। हम्म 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 हम्म
ये इसके पीछे सोचा कि किसी अन्य तात्कालिक कारणवश कोई व्यक्ति समझ लीजिए कि बहुत असाध्य बीमार हो जाए या किसी की मृत्यु हो जाए, मृत या किसी की अचानक मृत्यु हो जाए, ऐसे अनेक संभावनाओं पर विचार करते हुए तात्कालिक रूप से कोई ऐसा कारण उपस्थित हो जिसमें लीडर पाँच लोगों में से कोई एक व्यक्ति न शामिल हो सके चयन की प्रक्रिया में, तो चयन की प्रक्रिया न रुक पाए, इस बारे में सोच विचार करने के बाद इस नहीं नहीं नहीं, आप संतुष्ट हो या ना हो वो एक अलग बात है।
हम्म। नहीं आया, चलिए नहीं आया उस मीटिंग में। हाँ। हम्म। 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 हालाँकि मैं बड़ा संतुष्ट नहीं हो पा रहा हूँ आपकी इस दलील से कि हाँ हाँ मुझे इसमें बड़े सारे सवाल उभर के आ रहे हैं कि हाँ ठीक है हाँ
आपने मुझसे पूछ, आपने मुझसे ये पूछा था कि ये चूंकि मैं उस कमेटी का चेयरमैन था और चेयरमैन होने के नाते से इस कमेटी में इस बिंदु पर विचार किया गया कि नहीं, और ये प्रावधान अगर बनाया गया इस नियम में, कानून में, तो वो क्या सोच के बनाया गया, आपका प्रश्न था।
हाँ ठीक है हम्म ठीक है हम्म।
मैं उस प्रश्न का मैं केवल वही इसकी जो इस
क्या उसमें यह कभी चर्चा आई कि नेता विपक्ष नहीं हो सकता?
नहीं, कभी नहीं, ये कल्पना के ही बाहर रही कि क्योंकि निरंतर समूचे विपक्ष का, भारतीय जनता पार्टी सहित समूचे विपक्ष का सबसे बड़ा जोर इस बात पर था कि समूची चयन की प्रक्रिया में और चयन से संबंधित समिति में विपक्ष की भूमिका अनिवार्य है।
कभी नहीं आई। हाँ हाँ कि विपक्ष होना चाहिए। हम्म हम्म हम्म
उसके बिना कोई भी चयन अगर किया जाएगा तो वो सरकारी चयन माना जाएगा, और जो Lokpal सरकार के ही विभिन्न अनुषंगों का जांच करने वाला है, अगर उसका चयन की प्रक्रिया में केवल सरकार की ही भूमिका रखना है तो वो निष्पक्ष कैसे रह पाएगा?
हम्म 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 ठीक है। चलिए, इसका अभी दूसरा वाला पॉइंट, मैं प्रभात जी भी आ गए हैं। दूसरा वाला पॉइंट जो प्रशांत ने पूछा था कि अगर सरकार की मंशा सही है तो वो विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी के नेता को रख सकते हैं।
हम्म।
अगर सरकार इस मंशा के प्रदर्शन के लिए उसके पास कुछ कानूनी रास्ता तो होना चाहिए ना, इस Lokpal कानून में तो नहीं है उसके पास ये रास्ता
देखिए, कानून में रास्ता एक है, मंशा क्या है?
कि ये क्या वो फिर बदलाव करे फिर ना।
आपने अभी मंशा की बात की, सरकार की मंशा अगर है कि इस समूची प्रक्रिया को केवल Lokpal तक ही सीमित नहीं है, आपने स्वयं भी अभी जिक्र किया, एनएचआरसी का जब चयन होगा तब लोग Leader of Opposition की जरूरत पड़ेगी, सीबीआई के डायरेक्टर के चयन में भी Leader of Opposition की कानूनन अब भूमिका बना दी गई है, आपके सेंट्रल विजिलेंस कमीशन जैसी महत्वपूर्ण संस्था के चयन में भी Leader of Opposition की भूमिका है।
हाँ। हम्म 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 हम्म
अभी जो आपने जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स कमीशन बनाया, कानून बनाया, उसमें अगर ये विवाद न होता Leader of Opposition का, सरकार सरकार मैं वही कह रहा हूं, सरकार और सरकार और विपक्ष के बीच अगर इस बात पर विवाद न हुआ होता तो बहुत संभव यही है कि इसमें भी लीडर ऑफ अपोजिशन ही नाम शब्द होता, इस इसमें भी, बजाय इसके कि सरकार विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी के लीडर का जो अब प्रावधान किया गया है वो तो एक व्यवस्था चूंकि एक एक स्थिति ऐसी आ गई थी कि उन्हें करना पड़ा।
हम्म हम्म तो उसमें सुधार दिया ना उन्होंने नई परिस्थिति के हिसाब से कि विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी के नेता। हम्म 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 ठीक है, पर यह सरकार इसमें कर सकती है क्या? नहीं कर सकती है।
कुल मिला के कहने का मतलब है सरकार के बहुत सारी संवैधानिक और बहुत महत्वपूर्ण संस्थाओं के चयन में लीडर ऑफ अपोजिशन की एक अहम भूमिका, कानूनी भूमिका है, स्टैट्यूटरी भूमिका है।
हाँ
उस भूमिका का भरपाई कैसे होगा, इस बात को सोचना होगा।
हाँ।
और मैंने सुना अभी कोई कह रहा था कि बीजेपी के कोई नेता कह रहे हैं कि ठीक है साहब, हम Lokpal में संशोधन कर देंगे और उसमें हम जो सबसे बड़ी पार्टी का लीडर होगा उसका हम उसकी व्यवस्था रख देंगे।
ठीक है, हाँ। हाँ। हाँ हाँ, ऐसा क्यों नहीं हो सकता है? हम्म क्या दिक्कत है?
आप आप कानून बदलना चाहते हो, मानसिकता नहीं।
हम्म तो ठीक है, वो कानून बदल के तो प्रतिपक्ष को ही लाना चाहते हैं ना।
प्रतिपक्ष के प्रति प्रतिपक्ष प्रतिपक्ष के प्रति जिस प्रतिपक्ष के प्रति जिसकी
अब तो स्पीकर का फैसला हो गया, अब उसमें सरकार कुछ नहीं कर सकती है, स्पीकर का फैसला हो गया उसमें,
लोकतंत्र में प्रतिपक्ष की एक महत्ता और एक भूमिका है, उस भूमिका को नकारना चाहती है सरकार तो वो उसकी अलग बात।
वो ठीक है। इस पृष्ठभूमि के बावजूद स्पीकर का फैसला हो चुका है। हाँ
इसीलिए Supreme Court ने यह सवाल उठाया, इसीलिए यह प्रश्न पूछा।
ठीक है। प्रभात जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि ठीक है कि व्यवस्था नहीं है, अब स्पीकर का फैसला आ गया है, लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि बिना नेता विपक्ष या किसी भी रूप में Lokpal की चयन समिति में विपक्ष की भूमिका के अगर आप Lokayukta चुनते हैं, Lokpal चुनते हैं, Lokpal, तो वो एक तरह से सरकारी माना जाएगा? क्योंकि यहाँ सत्यव्रत जी सुन ही रहे होंगे कि वो कह रहे थे कि जब इसकी इस रूपरेखा तैयार हो रही थी तो विपक्ष की तरफ से जवाब थे तो यही मांग हो रही थी कि विपक्ष का प्रतिनिधित्व होना चाहिए। नेता विपक्ष का प्रतिनिधित्व एक टेक्निकल शब्द है, उसको रिप्रेजेंट करने का, प्रतिनिधित्व करने का शब्द है, लेकिन मूल भावना तो यही रही होगी कि विपक्ष का प्रतिनिधित्व होना चाहिए। क्या इसके बिना राजनीतिक रूप से बीजेपी, ये आप सोचते हैं कि लोका Lokpal की नियुक्ति की प्रक्रिया बढ़ानी चाहिए?
देखिए, यहां पर दो तीन चीजें स्पष्ट करनी पड़ेगी जो आपको भी स्पष्ट है, लेकिन दर्शकों को स्पष्ट करना चाहिए।
हम्म
अब सरकार का रोल आपने स्वयं कहा खत्म हो गया है,
हम्म
क्योंकि ये स्पीकर ने दे दिया और उसके बाद जब उच्च न्यायालय में उच्चतम न्यायालय के तीनों जजों ने जो कहा है कि यह स्पीकर का मामला है, इसमें संविधान समीक्षा यहां पर Supreme Court समीक्षा नहीं कर सकता है, और स्पष्ट कर दिया।
हम्म हम्म
और स्पीकर ने कहा कि हम प्रतिपक्ष का नेता बनाने की स्थिति में नंबर्स नहीं है, इसलिए हम नहीं बना पाएंगे, साफ तौर पर कहा है।
हम्म हम्म
अब Lokpal, उस समय तो जनतंत्र में यह पता नहीं था कि चुनाव होगा तो प्रतिपक्ष की क्या स्थिति होगी।
हम्म
कांग्रेस की यह स्थिति बन जाएगी कि वह प्रतिपक्ष के लायक भी नंबर नहीं ला पाएगी।
हम्म
अभी इन्होंने, सत्यव्रत जी ने कहा कि अभी जो कानून बना है जजों की नियुक्ति वाला, उसमें है प्रतिपक्ष का नेता है, विपक्ष का नेता या सबसे बड़े दल के नेता।
हाँ। हम्म। हाँ है, ठीक है, हाँ।
अब इसका क्या स्वरूप निकालेंगे, यह बात तो सही है कि निश्चित तौर पर अपनी अपनी भूमिका है सबकी। Lokpal सबका है, सरकारी Lokpal नहीं होगा। उसमें नियुक्ति में जब लिखा है और सत्यव्रत जी अध्यक्षता के अध्यक्ष के रूप में जब उन्होंने नियुक्ति प्रक्रिया बनाई है तो उसमें प्रतिपक्ष का नेता है। अब इसका क्या रास्ता निकलेगा यह तो आगे तय होगा। और Supreme Court ने जब उसमें कहा है कि ऐसे ऐसे क्या करेंगे आप, इसके बाद क्या करेंगे आप, तो निश्चित तौर पर कोई Supreme Court ही रास्ता निकाल सकता है, लेकिन वह प्रतिपक्ष का नेता नियुक्त नहीं कर सकता है। अब इसका क्या रास्ता निकलेगा यह कानूनी हिसाब से ही बात होगी और रास्ता निकालने की कोशिश होगी।
हम्म।
यह हमारी सरकार भी चाहेगी कि बिना प्रतिपक्ष के या बिना विपक्ष के या बिना बड़े दल के नेता के इसमें कोई रास्ता न निकले, उस, उनकी उपस्थिति न हो, यह ऐसा नहीं होगा, क्योंकि Lokpal सबके लिए है और Lokpal की चयन प्रक्रिया में जिन जिन लोगों की भूमिका है उनकी भूमिका होनी ही चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन मैं फिर उसी बात पर आऊंगा, इसमें ना हमारी सरकार की गलती है, न मैं स्पीकर की गलती मानता हूं। जनतंत्र में जो जनतंत्र आया है, जनादेश आया है, उसकी उपेक्षा कैसी?
हम्म।
अब देखिए दृश्यता देखिए, आप Supreme Court में भी गए, Supreme Court में भी रवीश जी,
वो ठीक है, जनादेश, जनादेश आया है, लेकिन जनादेश Lokpal की प्रक्रिया पे नहीं आया है। ठीक है, जनादेश ने एक ऐसी स्थिति पैदा की है, लेकिन स्पीकर ने अटॉर्नी जनरल से राय मांगी है और अटॉर्नी जनरल की जो राय होती है, मेरी सीमित जानकारी के अनुसार वो सरकार की राय होती है।
नहीं नहीं, नहीं लेकिन जनादेश जो आया है, अब ये पैदा जी
क्यों सही बोल रहा हूं ना? वो, वो सरकार की राय होती
सरकार की।
नहीं, आप जो भी आप, आप सही कह नहीं हो सकता है
है, तो उनके फैसले में कई पहलू होंगे, तो एक पहलू सरकार का भी है, मतलब उसमें सरकार ने क्या व्याख्या की है उस,
नहीं सर। अब अरुण रोहतगी जो है सरकार का जो आप कह रहे हैं, उन्होंने क्या कहा अटॉर्नी जनरल ने कि प्रतिपक्ष के नेता नंबर पर होते हैं, आज यह संभव नहीं है।
हाँ। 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 हम्म। हम्म।
अब फिर बात आती है कि अब इस Lokpal की नियुक्ति प्रक्रिया में क्या करेंगे, अब इसके लिए क्या रास्ता होगा, यह तो आने वाले दिनों में चर्चा होने के बाद ही हो सकता है, या फिर उसकी कानूनी पेचीदगियां, मैं इतना जानकार नहीं हूं कि क्या हो सकता है, लेकिन मैं इतना कह सकता हूं कि अगर Lokpal प्रक्रिया में
हम्म। हम्म। ठीक है, हाँ बस ठीक है, हम बात करने के लिए नए नए तरीके से बात कर सकते हैं। ठीक है, आपका प्रशांत जी, आपने दोनों पक्षों का जवाब
नहीं, लेकिन करना चाहिए।
जी, प्रशांत जी आपने अपने प्रभात जी को सुन लिया, सत्यव्रत जी को भी सुन लिया। प्रभात जी एक बात कह रहे हैं और वो अपने सीमित दायरे में भी ये बात स्पष्ट कर रहे हैं कि वो भी नहीं चाहेंगे, सरकार भी नहीं चाहेगी कि लोका, Lokpal को हम ऐसे नियुक्त करें जो सरकारी कहा जाए, उसमें किसी ना किसी प्रकार से विपक्ष की भूमिका हो। लेकिन अब नेता विपक्ष उनके हाथ से बाहर की चीज चली गई है, वो सरकार की उसमें कोई भूमिका नहीं रही है। तो एक ही बात समझ में आती है कि कानून को बदल, बदला जाए, तो इसका मतलब अब तो शीतकालीन सत्र और एक साल तक Lokpal लटका रह गया फिर तो।
नहीं, इसमें देखिए कई चीज़ें करी जा सकती हैं अगर सरकार की मंशा सही होती। सरकार की मंशा आज जो आ, सरकार की तरफ से अटॉर्नी जनरल ने जो बोला उससे साफ हो गई। सर <clears throat> उन्होंने ये बोला कि देखिए बगैर ऑपोजिशन के रिप्रेजेंटेशन के भी हम नियुक्ति कर सकते हैं, इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि ऑपोजिशन, हाँ बिल्कुल साफ साफ बोला उन्होंने कि इसमें विपक्ष की भागीदारी होना कोई ज़रूरी नहीं है, हम लोग बगैर उसके भी कर सकते हैं।
हम्म। अच्छा, ये कहा उन्होंने, ओके। हम्म। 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 हम्म।
तो देखिए मंशा तो उससे ही साफ हो गई। दूसरा सवाल ये पूछा गया, जब इन्होंने ये बोला कि हम लोग इस Lokpal के कानून में भी संशोधन करने की सोच रहे हैं, तो कोर्ट ने उनसे ये पूछा तो क्या आप इस सेक्शन फोर का भी संशोधन करने की सोच रहे हैं, जैसे कि जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स कमीशन में आपने अब बोल दिया है कि leader of the largest opposition party, चाहे वो leader of opposition technically speaker ने ना डेजिग्नेट किया हो, क्या आप वो भी सोच रहे हैं?
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म हम्म। hmm. हम्म।
तो तुरंत उन्होंने बोला नहीं, उसको नहीं सोच रहे हैं।
हम्म।
इसके मतलब ये सरकार की मंशा साफ थी कि वो ये चाहती थी कि भाई Lokpal की नियुक्ति बगैर विपक्ष के भागीदारी के हो जाए, Lokpal की भी नियुक्ति और बाकी जो सीवीसी, एनएचआरसी वगैरह इन सब पोस्ट की।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन <clears throat> अगर सरकार इसको ठीक करना चाहती थी तो दो तरीके थे, या तो वो स्पीकर, सबसे आसान तरीका तो ये है कि भाई स्पीकर जो है अपना अपना रूलिंग रिवाइज कर सकता है। मेरे राय में स्पीकर की रूलिंग सही नहीं है, जो स्पीकर को अटॉर्नी जनरल ने राय दी वो सही नहीं है।
हम्म। हम्म।
कोई ऐसा कानून नहीं है जो ये कहता है कि विपक्ष का नेता आप नियुक्त नहीं कर सकते जब तक कि 10 परसेंट वो ना हो।
एग्जैक्टली।
वो कोई मावलंकर साहब की कोई 1950 की रूलिंग साइट कर रहे हैं जिसका आपने बताया कि उसमें कौल एंड शकदर में लिखा है कि वो 1985 के बाद वो खत्म हो गई थी, लेकिन खत्म हुई या ना हुई हो वो कानून नहीं है।
हम्म। हम्म। हाँ, एग्जिस्ट नहीं करती। हाँ। हम्म।
आज चाहे कोई स्पीकर मावलंकर साहब ने जो कुछ बोला था या उस समय लिखा था वो कोई कानून नहीं है, उसको कानून का दर्जा नहीं दिया जा सकता।
पर प्रशांत जी, पर हम और आप ये जानते हैं कि स्पीकर के स्पीकर के फैसले की समीक्षा नहीं होती है, तो अब तो वो रास्ता बंद हो गया ना, वो कहां हो सकती है वो फैसले की समीक्षा?
आज अगर नहीं नहीं स्पीकर अपने स्पीकर अपने फैसले को फिर से बदल सकता है। अगर सरकार की मंशा सही है और सरकार अगर स्पीकर को ये दलील देती है कि भाई इसमें Leader of Opposition आप नियुक्त कर दीजिए, उसके लिए जो भी रूल बनाना हो या अमेंड करना हो रूल अमेंड किया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। रूल ही तो है, रूल तो या तो स्पीकर बनाता है या सरकार बनाती है, वो अमेंडमेंट हो सकता है रूल में।